Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. My name is Prateek Mishra and आज के सेशन में हम लोग history class 12th की जो पहली किताब है उसमें जो लास्ट Chapter या जो लास्ट थीम है, थीम नंबर 4, जिसका नाम है cultural developments, उस पर्टिकुलर Chapter के ऊपर बेस्ड हम लोग mcqs की प्रैक्टिस करेंगे। तो हम लोगों ने उस Chapter को पूरी तरीके से डिटेल में पढ़कर कवर किया था। कई सारे लेक्चर्स की सीरीज में हम लोगों ने उसके एक एक एस्पेक्ट को डिटेल में कवर किया, उसके एक एक टॉपिक के बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी। And I am pretty sure कि आप सब लोगों ने वो आ, सारे वीडियोस देख लिए होंगे, अच्छे से उनको प्रिपेयर कर लिया होगा और ढंग से अपने कंसेप्ट वगैरह क्लियर कर लिए होंगे। तो हमारी प्रिपरेशन उस Chapter के रिस्पेक्ट में जांचने के लिए आज के सेशन में हम लोग उस पर्टिकुलर Chapter के ऊपर बेस्ड 50 mcqs की ये एक्सरसाइज बैटरी करेंगे। इसको कर दिए के बाद में आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी अभी प्रिपरेशन क्या है, आपकी कंसेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग क्या है। तो वो बच्चे जो कंसिस्टेंसी के साथ में पढ़ रहे थे उनके लिए एग्जाम के पहले पहले अपनी नॉलेज को टेस्ट करने का एक अच्छा मौका रहेगा। वो बच्चे जिन्होंने अभी कुछ टॉपिक्स प्रिपेयर किए हैं, कुछ टॉपिक्स प्रिपेयर नहीं किए हैं, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी अपनी अंडरस्टैंडिंग समझने की कितना उनका भी है और जो टॉपिक्स रह गए हैं उसमें कितना एफर्ट मारने की जरूरत है। वो बच्चे जिन्होंने बिल्कुल अभी किसी भी वजह से अगर ये टॉपिक शुरू नहीं किया है तो उनको एक बात समझ में आ जाएगी कम से कम कि यह है कि बेसिक्स क्या है। मैं पढ़ाते वक्त इसमें जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो मैं थोड़ा सा जनरल जो है कंसेप्ट को टच करता हुआ चलूंगा, ताकि अगर कोई व्यक्ति है या कोई बच्चा है जिसने अगर टॉपिक्स को बिल्कुल अभी देखा नहीं है तो उसको भी एक अंडरस्टैंडिंग मिल जाए कि चल क्या रहा है। पर फिर भी मेरी गुजारिश उन लोगों से यही रहेगी कि आप लोग लेक्चर्स को देख लें और उसके बाद फिर इन आ, इस Video को देखें तो फिर उसके बाद में आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा या ज़्यादा जो है आप इसमें से गेन कर पाएंगे। So without any further ado now we are going to start. 50 हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस वगैरह लगाने वाले हैं। क्वेश्चंस वगैरह आपके बाकायदा जिस तरह से सीबीएसई के एग्जाम में आने वाले हैं उसी फॉर्मेट के ऊपर बेस्ड हैं। So it's going to be a wonderful opportunity for you all chaps to test your preparation. And now we begin. तो जो पहला क्वेश्चन आता है वो है सांची स्तूप इज सिचुएटेड. पहला option near to Bhopal, near to second near to Indore, then near to Delhi and चौथा नियर टू आगरा। काफी आसान सवाल है, सांची का स्तूप कहां पर सिचुएटेड है? तो हम लोगों ने बातचीत करी थी, पहली लेक्चर में देखा था कि ये भोपाल रियासत में था और भोपाल के पास में एक जगह पड़ती है आ, सांची करके एक गांव है, वहां पर आपको देखने के लिए मिलता है। विदिशा डिस्ट्रिक्ट के अंडर में ये सारा का सारा आता है। तो ये सारी बात हम लोगों ने कर रखी थी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Near to Bhopal. Question number 1 का सही ऑप्शन जो है वो है ऑप्शन नंबर ए। चलें जी आगे बढ़ते हैं। Second question, which of these was not the Begum of Bhopal. अब इनमें से कौन जो है वो भोपाल की बेगम नहीं है, हमको ये बताना है। कौन है वो नहीं पूछा जा रहा, कौन जो है इसमें से भोपाल की बेगम नहीं है। तो ये सवाल पूछा क्यों गया पहले तो ये बता दें। हम लोगों ने जब ये Chapter पढ़ा था तब इस बात का जिक्र आया था कि जो सांची का स्तूप है ये भोपाल रियासत या जो भोपाल स्टेट हुआ करता था उस वक्त का, उसके अंदर में ये या उसके जो उसके अंडर में जो पूरा इलाका आता था उसमें ये कवर होता था। बाद में जब अंग्रेजों ने यहाँ पर इसको प्रिजर्व करना शुरू किया, खुदाई वगैरह करी और बाकी सारी चीजें जब हुई, तो भोपाल की जो बेगम्स थी उन्होंने ना सिर्फ इसमें बढ़ चढ़कर इनकी मदद करी, बट साथ ही साथ इसको फाइनेंस भी किया था, इसमें काफी ज्यादा जो है अपनी तरफ से अपने रिसोर्सेज भी लगाए थे। तो उनके एफर्ट्स के कारण जो सांची का स्तूप है वो बहुत अच्छी तरीके से प्रिजर्व हो पाया था, इसलिए भोपाल की बेगमों का जो है खास तौर पर जिक्र किया गया था। तो यहां पर जो ये पूछा गया है कि इनमें से कौन जो है वो भोपाल की बेगम नहीं है, हम लोगों ने जो बातचीत करी थी उसमें हमको पता चला था कि शाहजहां बेगम जो है वो भोपाल की बेगम थी और सुल्तान जहां जो बेगम है वो भोपाल की बेगम थी। नूरजहां बेगम का जिक्र एज सच नहीं आया था, तो नूरजहां बेगम जो है वो भोपाल की बेगम नहीं है। मगर क्योंकि हमसे ये पूछा गया है कि कौन इनमें से भोपाल की बेगम नहीं है, तो उस हिसाब से हमारा जो सही जवाब हो जाएगा वो बन जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर सी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलें आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। Great teachers of Jainism are known as. Jain धर्म में जो आपके ग्रेट टीचर्स हुए हैं, जो आपके टीचर्स वगैरह हुए हैं जिनकी काफी पूजा अर्चना और श्रद्धा की जाती है, उनको किस नाम से जाना जाता था? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा तीर्थंकर के नाम से इनको जाना जाता था। 24 आपके तीर्थंकर हुए हैं, तीर्थंकर आपके ग्रेट टीचर माने जाते हैं जो आपको जिंदगी के इस भवसागर से पार कर कर मुक्ति की तरफ लेकर जाएंगे। जैन धर्म जो है इस पर्टिकुलर बिलीफ के साथ में चलता है। तो महावीर जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर माने गए। क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही जवाब हो जाएगा ए, कि great teachers of Jainism are known known as Tirthankars. चले आगे बढ़ते हैं। Fourth, dash is the birth place of Gautam Buddha. Gautam Buddha का इनमें से जन्म स्थान जो है वो कहां पर है? ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं कलिंग, सारनाथ, लुम्बिनी एंड कुशीनगर। तो इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ रखा था, हमने जब डिस्कस किया था भगवान बुद्ध की बायोग्राफी को कि इनका जन्म जो है लुम्बिनी में हुआ था। इसका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सी। कुशीनगर में उन्होंने महानिर्वाण हासिल किया था। सारनाथ में जो है इन्होंने अपना पहला प्रवचन वगैरह दिया था जब इनको एनलाइटनमेंट मिला था उसके बाद में, और बोध गया में इनको एनलाइटनमेंट हासिल हुआ था। तो इनका जन्म स्थान जो है वो लुम्बिनी है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। चले आगे बढ़ते हैं। Fifth, at which place Lord Buddha attain true enlightenment. तो वो अभी हमने बात कर ही ली है कि किस जगह पे लॉर्ड बुद्धा को जो है ट्रू एनलाइटनमेंट मिला था या फिर केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जवाब हो जाएगा बोध गया। आसान सवाल है। तो इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही जवाब क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही जवाब हो गया डी, कि बोध गया में बोधि ट्री के नीचे मेडिटेशन करते वक्त भगवान बुद्ध ने एनलाइटनमेंट हासिल किया था। चलें जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, How many school of thoughts were established in the Indian subcontinent during mid first millennium before common era? सवाल थोड़ा सा समझना पड़ेगा। इसमें हमसे बोला यह गया है कि कितने तरीके के स्कूल ऑफ थॉट्स जो थे हिंदुस्तान में एस्टेब्लिश थे, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में एस्टेब्लिश थे during mid first millennium before common era. पहली बात तो यह कि मिलेनियम का मतलब क्या होता है। मिलेनियम का मतलब होता है हजार साल। अगर आप मिड फर्स्ट मिलेनियम की बात कर रहे हैं तो आप पांचवें साल की बात कर रहे हैं, चाहे आप ऊपर से देख लें चाहे आप नीचे से देख लें, आप 500 की बात कर रहे हैं। और आपने क्या बोला है, mid first millennium before common era, यानी कि आप बात कर रहे हैं 500 बिफोर कॉमन एरा की। हजार आ, साल का मतलब मिलेनियम होता है, तो before common first millennium before common era बोलोगे तो इसका मतलब बिफोर कॉमन एरा के पहले के हजार साल। अब आपने क्या बोला है, मिड फर्स्ट मिलेनियम, तो इसका मतलब क्या बनता है, जो हजार साल गए कॉमन एरा के पहले के उसके 500 साल। चाहे आप नीचे से गिनना शुरू करो, हजार नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ अंठानवे वहां से गिनना शुरू करो, या वन कॉमन एरा से पहले का आपका जो पहले से आप गिन, गिन के 500 तक पहुंचो, जैसे भी आप जाओ, मगर 500 बिफोर कॉमन एरा की बात हो रही है। तो आगे कहीं पर अगर जिक्र आता है mid first millennium before common era, तो आपको याद रखना है ये बात कर रहे हैं 500 बिफोर कॉमन एरा की। अब सवाल पे लौटते हैं, इन्होंने ये पूछा है कि कितने तरीके के स्कूल ऑफ थॉट्स जो थे वो एस्टेब्लिश थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में 500 बिफोर कॉमन एरा में। इसका जवाब क्या हो जाएगा, हम लोगों ने बात करी थी कि चौसठ तरीके के जो है आपको स्कूल ऑफ थॉट जो है भगवान बुद्ध के टाइम पीरियड में देखने के लिए मिल रहे थे, और इन सब के बीच में आपस में खूब जमकर डिबेट और डिस्कशन होता था, खूब खूब जो है वाद विवाद वगैरह इन लोगों के बीच में अपने को देखने को मिलता था। तो उसका सही जवाब क्या हो जाएगा, 64। इसका जिक्र बाकायदा एक्सप्लिसिटली आया जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे चैप्टर वगैरह को भगवान बुद्ध के बारे में और cultural developments के बारे में पढ़ रहे थे, तब आई थी ये बात कि चौसठ तरीके के स्कूल ऑफ थॉट्स जो है इस वक्त में एग्जिस्ट किया करते थे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जवाब क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जवाब हो जाएगा बी। चले आगे बढ़ते हैं। Seventh, the most splendid stupa was at dash, Amravati, Sanchi, Bhumra और शाहजी डेरी। आपसे यह पूछा गया है कि सबसे स्प्लेंडेड, सबसे शानदार जो स्तूप था वो इनमें से किस जगह पर था। आपसे ये नहीं पूछा गया कि किस जगह पर है, ये क्या पूछा गया, सबसे ज्यादा जो शानदार स्तूप था वो कहां पर था। जवाब क्या हो जाएगा, अमरावती। हमने बात करी थी जब हम लोग अमरावती के स्तूप को और सांची के स्तूप को कंपेयर करके ये देख रहे थे कि अमरावती का स्तूप क्यों सर्वाइव नहीं कर पाया और सांची का स्तूप क्यों सर्वाइव कर गया, तब ये बात निकल कर आई थी कि यहाँ के जो आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह थे जिन्होंने यहाँ पे सर्वे वगैरह किया, उन्होंने कंक्लूजन निकाला था कि दुनिया में अब तक जितने स्तूप मिले हैं अमरावती का स्तूप उनमें सबसे शानदार, सबसे मेजेस्टिक और सबसे बड़ा था। मगर उसका वो बर्बाद हो गया वो एक अलग बात है, मगर सबसे शानदार और सबसे बड़ा और सबसे स्प्लेंडेड जो आपका स्तूप है वो आपका अमरावती में मिला था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए। चलें जी आगे बढ़ते हैं।
New tradition of Buddhism was called as. बौद्ध धर्म में जो नया ट्रेडिशन निकल कर आया था या फिर उसकी जो नई ब्रांच या जो नई शाखा डेवलप हुई थी उसका क्या नाम दिया गया था? इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, महायाना बुद्धिज्म। हम लोगों ने बात करी थी कि बौद्ध धर्म जब शुरू हुआ था उसके बाद से फिर लगभग 400-500 साल बाद उसमें कुछ बदलाव हमको देखने को मिलते हैं जब उसमें भगवान बुद्ध की मूर्ति बना के उसकी पूजा शुरू होती है। अब ये जो पूरा का पूरा, और यहां से भगवान बुद्ध को एक अवतार माना जाता है जिनकी शरण में अगर आप आए तो आपको मुक्ति मिल जाएगी। ये जो कंसेप्ट है इसको बोला गया था महायाना बुद्धिज्म, इसको जो है महायाना बुद्धिज्म बोला जाता है। और इसके पहले का जो कंसेप्ट था उसको क्या बोला जाता था? इसके पहले का जो बुद्धिज्म पढ़ाया जा रहा था उसको बोला जाता था थेरावादा, थेरावादा बुद्धिज्म। तो ये अपने को याद रखना है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा महायाना। क्वेश्चन नंबर एट का सही ऑप्शन जो है वो है डी। अगला देखते हैं, choose the correct option. Sanchi Stupa situated near to Bhopal, Sanchi Stupa was preserved by Begums of Bhopal, Sanchi Stupa belong to Buddhism, all of these. अब अपने को इन चार ऑप्शंस में से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो पहला जो है कि सांची स्तूप जो है भोपाल के नियर सिचुएटेड है, ये बात तो सच है। पहले ऑप्शन में भी, पहले क्वेश्चन में भी देखा था हमने कि सांची का स्तूप भोपाल के पास में है। दूसरा कि सांची का स्तूप was preserved by Begums of Bhopal. Sanchi का जो स्तूप है इसका प्रिजर्वेशन वगैरह में बेगम ऑफ भोपाल ने जो है बड़ा रोल अदा किया था, यह बात भी सच है, खूब पैसा दिया था और खूब सपोर्ट किया था। तीसरा, Sanchi Stupa belong to Buddhism. अब ये बात तो बहुत आसान है, बौद्ध धर्म और स्तूप जो है वो एक दूसरे से इंटरमिंगल्ड है। जब आप स्तूप की बात करते हो तो बौद्ध धर्म दिमाग में आता है, बौद्ध धर्म की बात करते हो स्तूप दिमाग में आता है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है। और चौथा है ऑल ऑफ दीज। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? All of these will be the right answer. All of these में जो है हमको सही जवाब इसका मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर नाइन का सही जवाब हो गया डी। अगला देखते हैं, which of the following pair is not correctly matched. अब अपने को यह बताना है कि इनमें से कौन सा जो पेयर है वो करेक्टली मैच नहीं है। चलें जी देख लेते हैं। भोपाल शाहजहां बेगम, इनके बारे में हमने पढ़ा था, ये बात तो सच है। स्तूपा सांची नियर भोपाल, ये बात भी सच है। हेगियोग्राफी संतों की होती है, ये बात भी सच है। और बी ऑप्शन में तीर्थंकर टीचर ऑफ बुद्धिज्म, ये बात गलत है। तीर्थंकर किसके होते हैं? तीर्थंकर जैनों के टीचर्स होते हैं, या जो तीर्थंकर हैं वो जैनिज्म में ग्रेट टीचर्स कहलाते हैं, तो ये नहीं है। ये सही जवाब क्या हो जाएगा? जैनिज्म, तीर्थंकर जो है जैनिज्म में आते हैं। तो टेंथ का सही जवाब जो है हमको ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है करेक्टली मैच नहीं है, which of the option is not correctly match. तो सही जवाब क्या हो गया? बी ऑप्शन जो है वो करेक्टली मैच नहीं है। This is the right answer. तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही जवाब क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही जवाब हो गया बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next eleventh question, what was the name of the gana to which Buddha belong to. उस गण का नाम क्या था जिससे भगवान बुद्ध बिलोंग करते थे? तो हम लोगों ने देख रखा था कि अपने हिमालय के फुट हिल्स में कुछ ऐसी किंगडम्स वगैरह थी, ऐसे कुछ महाजनपद थे जहां पर एक राजा रूल नहीं करता था, जहां पर कई सारे राजा जो हैं उनका एक पूरा का पूरा एक टीम जो है वो रूल किया करती थी। इन किंगडम्स वगैरह को गण या फिर संघ के नाम से जाना जाता था। इनको इंग्लिश में हम लोगों ने गणाज या फिर संघास पढ़ा था या गणाज या संघास बोला था। तो इसमें अब हमसे सवाल में ये पूछा गया है कि कौन से गणा से या कौन से संघा से, या फिर बेसिकली ये पूछा गया है कि कौन सी किंगडम से जहां पर एक राजा ना रूल करके कई सारे राजाओं का एक समूह रूल करता था, उनमें से किस किंगडम से इस तरीके की जो ऑलिगार्कीज थी उनमें से किस किंगडम से भगवान बुद्ध बिलोंग करते थे। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका जवाब हो जाएगा शाक्य क्लैन से बिलोंग करते थे। ये याद रखना है अपने को कि भगवान बुद्ध और भगवान महावीर दोनों जो हैं वो रूलिंग फैमिलीज वगैरह से आते हैं और वो इसी तरीके की ऑलिगार्कीज वगैरह से आते हैं जहाँ पे एक राजा रूल ना करके एक से ज़्यादा राजाओं का समूह जो है वो रूल किया करता था। तो इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही जवाब क्या हो जाएगा? भगवान बुद्ध बिलोंग करते थे शाक्य क्लैन को। B is going to be the right answer question number eleven का। अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बोल रहा है what is the meaning of three baskets. तीन बास्केट्स का मतलब क्या है? अब ये सवाल आपसे पूछा गया है बुद्धिस्ट जो टेक्स्ट वगैरह है उनके कंटेक्स्ट में कि कुछ ऐसे पर्टिकुलर किताबों के बारे में हम लोगों ने इस चैप्टर में बात की थी जिनका लिटरल मतलब तीन बास्केट के रूप में निकल कर आता है। अब अपने को उन किताबों का नाम बताना है। तो थ्री बास्केट्स बोले गए थे त्रिपिटक, जो तीन पिटक लिखे गए थे भगवान बुद्ध से रिलेटेड या बुद्धिज्म से रिलेटेड, इनको जो है अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक और जो विनय पिटक, ये जो तीनों पिटक थे इनको तीन बास्केट्स बोला गया है, या फिर इसका लिटरल मतलब जो है तीन बास्केट निकलता है, या फिर इसको कई बार थ्री बास्केट्स ऑफ विजडम भी बोला जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही जवाब क्या हो जाएगा? What is the meaning of three baskets? Three baskets का मतलब है त्रिपिटक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही जवाब है सी। आगे बढ़ते हैं। The Sangha was an association of whom. अब यहां पे अपने को यह बताना है कि जो संघा है या संघ है वो किसका एसोसिएशन था। तो इसके बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा था कि भगवान बुद्ध ने एक पूरे के पूरे संघ की स्थापना की थी जिसमें उनके फॉलोअर्स वगैरह जो थे वो आते थे और उनको एक सर्टेन आपका कोड ऑफ कंडक्ट का पालन करना पड़ता था। और ये जितने भी लोग आया करते थे संघ में उन सबको हम लोग क्या कहते थे, उनको कहा जाता था भिक्षुस। तो यहां पर जो आपसे सवाल में पूछा गया है कि संघ जो है किसका एसोसिएशन था, तो जवाब हो जाएगा संघ भिक्षुस का एसोसिएशन था। बाद अच्छा एक बात और जिन लोगों को नहीं पता या जिन्होंने नहीं पढ़ा उनके लिए बता रहा हूं कि पहले पहले जब संघ बना था, जब भगवान बुद्ध ने संघ की स्थापना की थी, तब सिर्फ इसमें पुरुष शामिल हो सकते थे और इनको भिक्षुस कहा जाता था। बाद में इनके एक बहुत प्रिय शिष्य हुआ करते थे, उसका नाम था आनंद। तो आनंद जो थे उनके कहने पर भगवान बुद्ध ने महिलाओं को भी जो है इसमें शामिल करना शुरू किया था और फिर जब महिलाएं संघ में आना शुरू हुई तो उनका नाम पड़ गया भिक्खुनी। जो पहली महिला जो भिक्खुनी बनी थी उनका नाम वो जो वो आपके भगवान बुद्ध की फॉस्टर मदर थी। इनके बारे में भी क्वेश्चन वगैरह आगे आएगा तो मैं उनका नाम भी आपको बताऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि संघ किसका एसोसिएशन है, उसका जवाब क्या हो जाएगा? उसका जवाब हो जाएगा भिक्षुस का एसोसिएशन था। तो थर्टीन का सही ऑप्शन है ए ऑप्शन। <clears throat> अगला देखते हैं।
Question number 14, according to which Buddhist text Ashoka distributed portions of Buddha's relics to every important town and ordered the construction of stupas over them? अपने को ये बताना है कि कौन से बुद्धिस्ट टेक्स्ट में ये लिखा है, बौद्धों के कौन से ग्रंथ में ये लिखा हुआ है, या फिर ये बात का जिक्र आया है कि सम्राट अशोक ने भगवान बुद्ध के रेलिक्स, भगवान बुद्ध के रेलिक्स का मतलब कि भगवान बुद्ध के शरीर की जो भी अस्थियां या जो भी उनका अवशेष वगैरह बचे हुए थे, एक तो वो, और दूसरा ये कि भगवान बुद्ध ने अपने जीवन काल में जिन भी चीजों का इस्तेमाल किया था, जो खड़ाऊ पहने थे पैरों में, जो कपड़ों को आपने धारण किया था, जिन चीज़ों, जिन बर्तनों का आपने खाना वगैरह लेने, खाने के लिए इस्तेमाल किया था, जिस चटाई पे बैठ के मेडिटेशन करते थे, वो सारी जो चीज़ें हैं जो उनके पर्सनल यूज में थी उनको रेलिक्स बोला जाता है। तो भगवान बुद्ध के जो शरीर के शरीर के अवशेष बचे हुए थे वो, और दूसरा जो भी उनकी पर्सनल चीज़ें थी इस्तेमाल की, इन सबको रेलिक्स में गिना जाता है। तो हमसे सवाल में ये पूछा गया है कि कौन सा ऐसा बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, बौद्धों का ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिसमें इस बात का जिक्र आता है कि सम्राट अशोक ने भगवान बुद्ध के रेलिक्स को थोड़ी थोड़ी मात्रा में ये बोला, बोला था कि थोड़ी थोड़ी मात्रा करके इनकी लगभग जितने भी इंपॉर्टेंट टाउन है सब में भेजा जाए और वहां पर इनको रखकर इनके ऊपर स्तूपों का निर्माण किया जाए। ये इस बात का जिक्र हमको कहां पर मिलता है? तो इसका जवाब हो जाएगा, इसका जिक्र हमको अशोक वंदना में मिलता है। सम्राट अशोक के लिए के ऊपर एक किताब लिखी गई है अशोक वंदना, उसमें इस बात का जिक्र आता है। जब उन्होंने बौद्ध धर्म स्वीकार किया था तो उसके बाद क्या क्या गतिविधियां करी, अपने बेटे और बेटी को श्रीलंका भेजा था बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए, और भी जो दूसरी चीजें वगैरह करी थी उसमें से एक इसका भी जिक्र आता है कि स्तूपों का निर्माण सम्राट अशोक ने किस सोच के साथ में करवाया था, तो उसमें इस बात का जिक्र आता है। तो सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का Ashoka Vandana, A is going to be the right answer. अगला देखते हैं question number 15, which kingdom donated for Bharhut stupas. Bharhut करके एक जगह है, वहां पर भी स्तूपों का निर्माण किया गया था। तो भारहूत में जो या भारहूत के आसपास जो स्तूपों का निर्माण किया गया था उसके लिए कौन सी किंगडम ने या फिर कौन सी डायनेस्टी ने या कौन से राजाओं ने जो है डोनेशन वगैरह दिया था, पैसा वगैरह दिया था, अपने को इसका जवाब देना है। इसका सही जवाब हो जाएगा शतावना या शतावाहन। इसका सही जवाब क्या है? क्वेश्चन नंबर 15 का सही जवाब है बी ऑप्शन। शतावना रूलर्स ने भारत वगैरह में जो आपके स्तूपाज वगैरह बने थे इसके लिए काफी मात्रा में डोनेशन दिया था। तो क्वेश्चन नंबर 15 का सही जवाब हो गया शतावनास। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is the most important idea in Jainism. अब अपने को यह बताना है कि जैनिज्म में इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया कौन सा है। पहला, ऑब्जर्विंग सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य का पालन करना। एंटायर वर्ल्ड is animated, यानी कि पूरी दुनिया में जो जो चीजें हैं सब में जीवात्मा है। तीसरा, belief in non violence, asceticism and penance are required to free oneself from the cycle of karma, कि आपका संन्यास लेना और अच्छे से तप तप वगैरह करना ये बहुत रिक्वायर्ड है अगर आप अपने कर्मों की साइकिल को तोड़ना चाहते हैं। इसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है जैनिज्म में वो कौन सा है? तो इसका जवाब हो जाएगा कि सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है बी वाला, एंटायर वर्ल्ड is animated. हर एक चीज जो है दुनिया में उसमें जीवात्मा है और सब में डिग्री ऑफ कॉन्शियसनेस वेरी कर सकती है, मगर सब में जो है कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मात्रा में कॉन्शियसनेस है। अब ये जो पर्टिकुलर आइडिया है जैनिज्म का कि दुनिया में हर चीज में जो है आत्मा है या जीवात्मा है, और इसलिए यहीं से जो है उनका जो फंडामेंटल कंसेप्ट निकल कर आता है अहिंसा का, वो निकल कर आता है कि क्योंकि सब में जीवात्मा है तो किसी भी आत्मा को परेशान नहीं करना है, तकलीफ नहीं देनी है। और यहीं से ये जो एक जैनों का इतना ज्यादा कमिटमेंट है कि कुछ भी हो जाए हम वॉयलेंस नहीं करेंगे, इतना ध्यान रखना कि उनके कारण जो आपके कीड़े वगैरह हैं उनको भी नुकसान ना हो, इंसान तो दूर की बात है। ये जो एक्सट्रीम लेवल तक का जो नॉन वायलेंस वगैरह ये जैन्स वगैरह फॉलो करते हैं, उसके पीछे का मेन कंसेप्ट यही है कि दुनिया में हर चीज में आत्मा है, एनिमेटेड है, तो किसी भी जीवात्मा को परेशान नहीं करना है। यहीं से आपका नॉन वायलेंस का बिलीफ निकल कर आता है, उसी से आगे चलकर ब्रह्मचर्य का कंसेप्ट निकल कर आता है, और उसी से जो है बाकी सारी बातें निकल कर आती हैं। तो जैनिज्म का जो कोर या सेंट्रल कंसेप्ट है वो ये है, एंटायर वर्ल्ड इज एनिमेटेड। तो जो सवाल है आपका कि which of the following is the most important idea in Jainism, इसका सही जवाब हो जाएगा B, that entire world is animated. Question number 16 का सही ऑप्शन क्या हो गया? बी ऑप्शन। अगला देखना है, Who provided money for the preservation of Sanchi Stupa? Sanchi स्तूप के प्रिजर्वेशन के लिए इनमें से पैसा किसने दिया था या किसने जो है मनी प्रोवाइड किया था? इसको बहुत डिटेल में हम लोगों ने बात की थी जब पहला ही हम लोग लेक्चर कर रहे थे इस चैप्टर के बारे में, तो उसमें जिक्र आया था कि बेगम जो थी भोपाल की, दो पर्टिकुलर बेगम भोपाल रियासत की, उन्होंने इसके लिए काफ़ी मात्रा में पैसा दिया, काफ़ी एफर्ट्स वगैरह करवाए, सांची में बाकायदा म्यूजियम बनवाया, वहाँ पर लोगों के जो आर्कियोलॉजिस्ट आते थे इनके रहने के लिए आपने बाकायदा गेस्ट हाउसेज वगैरह की व्यवस्था कराई। तो और बाद में जब इन लोगों ने अपना काम वगैरह कर लिया पूरा, जो इसके ऊपर जो भी डॉक्यूमेंट्स लिखने थे, तो उसके बाद उनको छपवाने के लिए भी इन्होंने मदद की थी और पैसा दिया था। तो आज सांची का स्तूप जो इतनी अच्छी हालत में अपने को देखने को मिलता है, उसके पीछे भोपाल की जो बेगम्स हैं ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का? क्वेश्चन नंबर 17 का सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला देखते हैं eighteenth, what was the balcony like structure in a stupa called? स्तूप में बालकनी जैसा जो एक स्ट्रक्चर था उसको क्या बोला जाता है? मैं एक बार आपको याद दिला देता हूं स्तूप का स्ट्रक्चर कैसा था। स्तूप का मतलब क्या होता था? एक आप सेमी सर्कुलर या फिर हेमिस्फेरिकल शेप में इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनाइए, तो ये आपका स्तूप कहलाता था शुरुआती दिनों में। बाद में फिर आपने उसके ऊपर एक बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बना दिया, उस पर एक पोल लगा दिया, उस पर फिर इस तरीके से एक छतरी लगा दी, इसके चारों तरफ आपने रेलिंग्स वगैरह बना दी। ये सारी चीजें जो है स्तूप में बाद में जुड़ गई। सांची का स्तूप जब तक बना तब तक ये सारी चीजें होने लगी थी। अपने से ये पूछा गया है कि ये जो अंडा बनाया जाता था, ये जो स्ट्रक्चर है आपका हेमिस्फेरिकल या सेमी सर्कुलर टाइप का, इसको तो अपन लोग अंडा बोलते हैं। उनका कहना यह है कि जो अंडा है इसके ऊपर जो आप ये बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बनाते थे, इसका नाम बताइए क्या है। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका नाम है हर्मिका। इसको हर्मिका बोला जाता था। हर्मिका में से फिर आपका एक पोल निकल जैसा स्ट्रक्चर जाता था, उसको हम लोग यष्टि बोलते थे, और यष्टि के ऊपर फिर जो है आपकी छतरी लगी रहती थी। इसका इंडिकेशन ये था कि ईश्वर जो है सबको यहां से बैठकर देख रहा है, इसको अबोर्ड ऑफ गॉड के आ, का जो प्रतीकात्मक रिप्रेजेंटेशन है उसके तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। तो 18 का सही जवाब क्या हो जाएगा? 18 का सही जवाब हो जाएगा बी, दैट इज हर्मिका। चलें अगला देख लेते हैं।
Which of the following statement is incorrect regarding the lively discussions and debates in the Buddhist text? Buddhist text या बौद्धों के जो ग्रंथ हैं उसमें बहुत अच्छी डिबेट्स और डिस्कशंस के बारे में पता चलता है, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं शास्त्रार्थ। शास्त्रार्थ लाइवली का मतलब यह है कि अच्छे माहौल में हो रही है, कोई किसी को ऐसे लड़ाई वड़ाई नहीं कर रहा, मगर सब अपनी बातें रख रहे हैं। कितने भी मतलब वो आपका ऑफेंसिव लगे किसी को, उनको सुना जा रहा है, सब अपने तर्क वितर्क कर रहे हैं। तो ये लाइवली डिबेट्स या डिबेट डिस्कशन या शास्त्रार्थ का जिक्र अपने को बौद्धों के टेक्स्ट में देखने को मिलता है। अपने को यह बताना है कि उसके बारे में कौन सी बात सही नहीं है। सही है ये नहीं बताना, अपने को यह बताना है कि कौन सी बात सही नहीं है। देख लेते हैं। पहला, debates took place in the in the Kutagrahashala. ये बात तो सच है कि एक ये जो डिबेट्स वगैरह हैं जनरली एक ऐसी झोपड़ी में होती थी जो चारों तरफ से खुली होती थी और उसके ऊपर एक पॉइंटेड सा रूफ रखा जाता था, जिसको बोला जाता था कुटाग्रहशाला। तो ये बात तो सच है कि आ, तो ये अपना आंसर नहीं हो सकता, अपने को इनकरेक्ट बताना है। Many of the teachers question the authority of Veda. ये बात भी सच है कि वेदों के ऊपर भी खूब सवाल उठाए गए थे, भगवान बुद्ध ने खुद उठाए थे। In these debates, the king tries to convince one another as well as lay persons about the validity of their philosophy or the way they understood the world. ये बात गलत है। किंग्स वगैरह इसमें जनरली पार्टिसिपेट नहीं किया करते थे। ऐसा कहीं पे आपको जिक्र देखने को नहीं मिलता है कि किंग जो राजा जो है वो बैठ के आपस में शास्त्रार्थ कर रहे हो। एक आध कोई राजा कभी आ गया हो, उसने संन्यास वगैरह ले लिया हो, या फिर एक आध राजा आके बैठ गया और उसने डिबेट्स वगैरह सुन सुना के संन्यास ले लिया, और इस तरीके के प्रसंग जरूर आते हैं। ऐसा प्रसंग नहीं आता कि दो राजाओं ने बैठ के डिसाइड किया कि अपन लोग फलानी फलानी कुटाग्रहशाला में मिलेंगे और आप अपने तर्क रखना मैं अपने तर्क रखूंगा। ये बात गलत है। राजाओं के बीच में इस तरीके की डिबेट्स वगैरह के जिक्र नहीं मिलता है। चौथा, If a philosopher succeeds in convincing of his rival, the followers of latter also became his disciples. ये बात सच है कि अगर दो अलग अलग सोच के लोग या दो अलग अलग सोच के मानने वाले आपस में बैठ के डिबेट्स करते थे और उसमें अगर एक व्यक्ति दूसरे को हरा देता था तो जो हारा हुआ व्यक्ति था वो जीतने वाले की जो भी आइडियोलॉजी या फिलोसफी है उसको मानने लगता था, और ना सिर्फ वो मानने लगता था मगर उसके साथ के जितने फॉलोअर्स थे वो सबके सब भी जो हैं जीतने वाले के फॉलोअर बन जाते थे और उसकी फिलोसफी का पालन करने लगते थे, उसको मानने लगते थे। तो ये जो तरीका था इसके कारण कोई भी एक समुदाय या फिर जो कोई मानने वाला एक सेक्ट है उसकी संख्या या तो बढ़ जाती थी एकदम से या फिर कम हो जाती थी। तो ये चीज तो चलती थी, इसके बारे में अपने को पता है। थर्ड जो ऑप्शन है कि किंग्स एक दूसरे को कन्विंस करने की कोशिश करते थे, ये गलत है, ऐसा कोई जिक्र अपने को देखने को नहीं मिलता। अब क्योंकि अपने को इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है तो अपने सवाल नंबर 19 का सही जवाब जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कि option C is the right answer. चलें जी अगला देख लेते हैं। What is the method of salvation in Buddhism? Buddhism में सेल्वेशन का मेथड आपको क्या बताया गया है कि अगर आपको फाइनली मुक्ति वगैरह चाहिए है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। इसका सही जवाब है एट फोल्ड पाथ। आपको आठ चीजों का पालन करना पड़ेगा, एट फोल्ड पाथ पे आपको जाना पड़ेगा, तब जाके आपको सेल्वेशन मिलेगा, तब जाके आपको मुक्ति मिलेगी। चलें जी, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सही ऑप्शन हो जाएगा बी, एट फोल्ड पाथ जो है वो मेथड है सेल्वेशन का। चलें आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 21, in which language Buddhist literature was written? कौन सी भाषा में बौद्धों का लिटरेचर लिखा गया था? इसका सही जवाब हो जाएगा पाली लैंग्वेज, पाली भाषा में लिखा गया था। जब हम लोग टाइमलाइन वगैरह डिस्कस कर रहे थे तब भी इस बात का जिक्र आया था, और उसके पहले भी जब बौद्धों के लिटरेचर की बात हुई थी इस बात का जिक्र आया था कि शुरुआती फेजेस में कम से कम 400-500 साल तक जब तक महायाना बुद्धिज्म नहीं आ गया और भगवान बुद्ध को अवतार मान के उनकी उनकी मूर्ति पूजा शुरू नहीं हुई, तब तक कम से कम या उसके बाद भी एक सर्टेन टाइम पीरियड तक बौद्धों का लिटरेचर जो है पाली भाषा में लिखा जाता था। उसके साथ में जो आपके ब्राह्मणास के लिटरे का जो टेक्स्ट वगैरह लिखे जा रहे थे वो संस्कृत में लिखे जाते थे। महायाना बुद्धिज्म आने के बाद में बौद्धों ने भी अपने टेक्स्ट वगैरह को संस्कृत में लिखना शुरू कर दिया। उसके पहले तक के मगर जो टेक्स्ट हैं वो आपको पाली भाषा में देखने के लिए मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 21 का सही जवाब हो जाएगा पाली लैंग्वेज कि in which language Buddhist literature was written. अच्छा, इसी को अगर आपसे यह पूछा जाए कि महायाना बुद्धिज्म का जो लिटरेचर है वो कौन सी भाषा में लिखा गया है, तब जवाब जरूर आपका आ, संस्कृत हो जाएगा। मगर जब तक बोला नहीं है, स्पेसिफाई नहीं किया, तब तक अपन मानकर चलेंगे कि बौद्धों का जो सबसे शुरुआती लिटरेचर है वो किस भाषा में लिखा गया, अपने को ये बताना है। जवाब हो जाएगा पाली भाषा। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 कहता है what does the symbol of empty seat symbolize, कि अगर एक खाली सीट का सिंबल आपको कहीं पर देखने को मिलता है इसका क्या मतलब है। जिन लोगों को नहीं पता है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है या जिन्होंने लेक्चर नहीं देखा, उनके लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देता हूं। शुरुआती वक्त में जब बौद्धों से रिलेटेड या भगवान बुद्ध से रिलेटेड स्कल्पचर्स वगैरह बनाए गए थे, तो जो आपके स्कल्पचर्स बनाने वाले आर्टिस्ट थे वो कभी भी भगवान बुद्ध को इंसान के रूप में या मनुष्य के रूप में नहीं दिखाते थे। जैसा अपने दिमाग में एक तस्वीर आती है कि बोधि ट्री के नीचे बैठा एक व्यक्ति मेडिटेशन कर रहा है, उस तरीके से उनको कभी डिपिक्ट शुरुआती फेज में कम से कम नहीं किया गया था। तब अलग अलग सिंबल्स का इस्तेमाल किया गया था भगवान बुद्ध की जिंदगी के अलग अलग फेजेस को दिखाने के लिए। अगर आपको कहीं पर एक व्हील दिखाया जा रहा होता था तो वो व्हील का एक इंडिकेशन होता था जो धर्म चक्र प्रवर्तन का जो उनका कंसेप्ट है उसको बताने के लिए। अगर कहीं पर एक पेड़ बना के बताया गया है बोधि ट्री जैसा, तो फिर वो बता रहा है कि भगवान बुद्ध को जो है अभी यहाँ पे केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई है या फिर उनको एनलाइटनमेंट मिल गया है। इसी तरीके से अगर एक खाली सीट बताई जाती थी कहीं पर, उसका मतलब ये होता था कि भगवान बुद्ध अभी बैठकर यहाँ पर मेडिटेशन कर रहे हैं। कभी अगर कोई स्तूप बताया जाता था तो फिर इसको इसका मतलब होता था कि उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया है, उसका जो इंडिकेशन है ये। इस तरीके से अलग अलग जो है आपके जो सिंबल्स हैं उनका अलग अलग मतलब होता है। हमने जब लेक्चर लिया था तो इसमें हम लोगों ने बाकायदा एक एक सिंबल की फोटोग्राफ के साथ में डिस्कशन किया था। जिन्होंने नहीं देखा है, मेरी रिक्वेस्ट है आप जाकर वो चैप्टर पढ़ें, उसको एक बार देख लें, उसमें से उस वीडियो में से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जिन्होंने पढ़ा है उनको पता चली गया होगा। तो इसका सही जवाब कि what does the symbol of empty seat symbolize, इसका मतलब होता है कि भगवान बुद्ध बैठकर अभी ध्यान लगा रहे हैं या मेडिटेशन कर रहे हैं। तो मेडिटेशन ऑफ बुद्धा को इंडिकेट करने के लिए ये पर्टिकुलर सिंबल का इस्तेमाल किया जाता था। क्वेश्चन नंबर 22 का सही जवाब क्या हो जाएगा?
इसका सही जवाब हो जाएगा डी। अगला देख लेते हैं question number 23। Consider the following statement in respect of hagiography, which one is not correct. अब अपने को हेगियोग्राफी के रिस्पेक्ट में कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं और अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। करेक्ट नहीं बताना, अपने को ये बताना है कि कौन सा सही नहीं है। देख लेते हैं। हेगियोग्राफी पहले होती क्या है इसको समझ लेते हैं। हेगियोग्राफी का मतलब होता है कि अगर कोई संत हुआ या कोई महान आत्मा हुई थी और इनकी मृत्यु हो गई है, इनकी मृत्यु के बाद इनके जो फॉलोअर्स वगैरह हैं, अगर इन्होंने उस संत की बायोग्राफी लिखी है मगर उसको इस तरीके से लिखा गया है कि उसमें उनकी बहुत सिर्फ वंदना ही वंदना की गई है, सिर्फ उनके प्रेस किए, उनको प्रेस किया गया है या फिर उनके गुणगान गाए गए हैं, बाकी और किसी तरीके की बात नहीं की गई। कई बार उसमें आपको एक्सैगरेशन भी देखने के लिए मिल जाता है कि भगवान तो ये कर सकते थे, मरे को जिंदा कर दिया और आंखों से देखकर जो है आप किसी को ठीक कर देते थे, आपने हाथ फेर दिया तो किसी का कोढ़ चला गया। इस तरीके से कई बार जो है आप एक्सैगरेशन करके बड़ा चढ़ा कर भी जो है चीजों को लिखा करते थे। तो हेगियोग्राफी का मतलब होता है एक ऐसी बायोग्राफी किसी संत या किसी महान आत्मा के बारे में जिसको उनके फॉलोअर्स ने उनकी मृत्यु के बाद लिखा हो और जिसमें आपको बड़ा चढ़ा के कई बार ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं एक्साग्रेशन में जो शायद लिटरली सही ना भी हो, मगर फिर भी हमको क्योंकि बायोग्राफी के सेंस में लिखा जाता है कि यहाँ पैदा हुए, फिर ये किया, फिर यहाँ चमत्कार दिखाया, फिर यहाँ से ये कर दिया, इस तरीके से एक्साग्रेशन तो आपको मिलता है देखने को, मगर इसके अलावा जो आपका कंटेंट है काम का बायोग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी मिल जाता है। तो इसलिए हेगियोग्राफीज को कई बार कंसिडरेशन में जब आप History रिक्रिएट करते हो किसी कम से कम संत वगैरह की, उसके लिए लिया जाता है। अब अपने को यह बताना है कि हेगियोग्राफी के बारे में जो चार बातें लिखी हैं इनमें से कौन सी सच नहीं है। पहला, it is a biography of a powerful ruler, ये बात गलत है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हेगियोग्राफी जनरली किसी संत वगैरह के ऊपर लिखी गई बायोग्राफी और उनके द्वारा नहीं लिखी जाती, उनके फॉलोअर्स के द्वारा। दूसरा, it is often it often praise the saints achievement and may not always be literally accurate. ये जनरली संत के अचीवमेंट्स वगैरह को प्रेस करती है, उनकी वंदना से भरी रहती है और हर बार ये लिटरली सही हो ये जरूरी नहीं है। ये बात तो सच है, अभी बताई मैंने आपको। They are important because they tell us about the beliefs of the followers of that particular tradition. अब ये hagiography in spite of the fact कि बड़ा चढ़ा के बातें लिखी हैं और, और अतिशयोक्ति की गई है, इसके बाद भी ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इससे अपने को उस पर्टिकुलर बिलीफ सिस्टम के बारे में जो उस पर्टिकुलर संत ने शुरू किया था या किसी महान आत्मा ने शुरू किया था, उसके जो फॉलोअर्स हैं वो वो संत के बारे में क्या राय रखते हैं, क्या पर्सपेक्टिव रखते हैं और उनका सोचने का नजरिया क्या है, हमको एक अच्छा अंदाजा लग जाता है यहाँ से, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगला कि it was written in a biographical manner, ये बात भी सच है कि बायोग्राफी के सेंस में लिखा जाता था। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा कि it is a biography of a powerful ruler, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, क्योंकि हमको यही बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का सही ऑप्शन जो है, सही जवाब जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चले, अब जिनको बिल्कुल अंदाजा नहीं था हेगियोग्राफी का, I hope so आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिक बेसिक मोटे मोटे तौर पर हेगियोग्राफी क्या होती है। और डिटेल में हम लोगों ने लेक्चर्स में बात की है तो आप वहां पर देखेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 का सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं, Which Jataka story is associated with Sanchi Stupa. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सी जो जातक की कहानी है वो सांची के स्तूप के साथ में एसोसिएटेड है। ये मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। ऐसा नहीं है कि ये पर्टिकुलर जातक की कहानी सांची के स्तूप पे कहीं अपने को लिखी हुई मिली थी। बात यह है कि सांची के स्तूप और उसके आसपास आपको उसके जो चार अंदर जाने के दरवाजे हैं या उस, उसके चारों तरफ जो रेलिंग्स वगैरह लगी हुई हैं या फिर उसके आसपास में जो स्कल्पचर्स आपको देखने को मिलते हैं, इन सबको आप देखोगे तो इनके ऊपर आपको बहुत अच्छा जो है नक्काशी और बाकी सारी चीजें की हुई देखने को मिलती हैं। तो कई सारे आपके ऐसे स्कल्पचर्स वगैरह हैं जिसके ऊपर पूरे के पूरे जो है पत्थरों को काट काट के कहानियां कही गई हैं। अब जब आप उनको ढंग से एनालाइज करते हो तो आपको पता चलता है कि इनके ऊपर जो कहानियां हैं वो किसी ना किसी जातक कथा से उठाई गई हैं। अपने को यह बताना है कि इनमें से कौन सी जातक की कथा, इनमें जो चार जातक की कथाएं लिखी गई हैं इनमें से कौन सी कथा भगवान ये जो आपका आ, सांची का जो स्तूप है वहां पे देखने के लिए मिलती है। मतलब ये कि सांची के स्कल्पचर्स पे जो नक्काशी की गई है वहां पर इनमें से कौन सी जातक कथा को जो है नक्काशी कर करके पत्थर पे काट काट के डिस्क्राइब किया गया है। जवाब क्या हो जाएगा इसका? इसका जवाब हो जाएगा वेसांतर जातका। वेसांतरा जातका की जो कहानी है इसको बकायदा वहां पर बताया गया है, स्कल्पचर्स वगैरह में पूरी तरीके से डिटेल में इसको बनाया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 24 का सही जवाब क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। अगला देख लेते हैं। Who was the first woman to be ordained as a bhikkhuni. थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि शुरू शुरू में जब भगवान बुद्ध ने संघ की स्थापना की थी तब उसमें सिर्फ पुरुष आते थे और उनको भिक्खु बोला जाता था। बाद में उनके एक प्रिय शिष्य हुआ करते थे जिनका नाम था आनंदा या आनंद, और उनके कहने पर भगवान बुद्ध ने इसमें फिर महिलाओं को भी शामिल करना शुरू किया और इसमें जो फिर महिलाएं आई संघ में उनको भिक्खुनी बोला गया। अब पहली जो महिला जो भिक्खुनी के तौर पर ऑर्डेन की गई थी, संघ में शामिल की गई थी, वो भगवान बुद्ध की फॉस्टर मदर थी, यानी कि वो महिला जिन्होंने भगवान बुद्ध का लालन पालन कर कर उनको बड़ा किया था। उनका नाम क्या था? उनका नाम है महाप्रजापति गौतमी। इसको याद रखिएगा, महाप्रजापति गौतमी जो है उनकी फॉस्टर मदर थी, उनकी मां नहीं थी एक्चुअल में, उनकी फॉस्टर मदर थी। इनको फिर पहली भिक्खुनी के तौर पर या पहली भिक्खुनी के तौर पर आपने संघ में शामिल किया था। इसका 25 का सही जवाब क्या हो जाएगा? 25 का सही जवाब हो जाएगा ए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह आ सकता है, इसका अपने को ध्यान रखना है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 बोल रहा है Taj ul Iqbal Tarikh Bhopal is the autobiography of which of the following ruler. एक कोई रूलर हुई हैं या हुए हैं, उनकी ये पर्टिकुलर एक ऑटोबायोग्राफी है लिखी गई है जिसका नाम है ताज उल इकबाल तारीख भोपाल। आपको ये बताना है कि इनमें से किसके ये जो ऑटोबायोग्राफी है वो किसकी है। तो इसका जवाब है शाहजहां बेगम। क्वेश्चन नंबर 26 का जो सही ऑप्शन है वो है शाहजहां बेगम, इनकी ऑटोबायोग्राफी है। अब आप बोलोगे ऐसे आपको कैसे पता? जवाब यह है कि जब अपन ने क्लास 12th की जो पहली किताब है History की, जिसका जो चौथा चैप्टर या चौथी थीम पढ़ना शुरू किया था, तो जो पहला पन्ना था उस पर शाहजहां बेगम का एक छोटा सा इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ आता है। पहला पन्ना अगर आप खोलोगे तो उसमें नीचे की तरफ में आपको पर्पल कलर से एक डब्बा देखने को मिलता है, उसमें शाहजहां बेगम की जो अपनी खुद की डायरी है उसके कुछ पन्नों का, जिसमें सांची का जिक्र आता है, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन दिया हुआ है। उसके जस्ट नीचे की तरफ में लिखा हुआ है कि ये जो एक्सर्ट हैं ये उनकी ऑटोबायोग्राफी से लिए गए हैं, जिसमें उनकी डायरी के पन्नों को डाला गया है, और वहां पर फिर आपको इसका नाम जो है देखने के लिए मिलता है। इसलिए सवाल का सेंस बनता है। ये कोई मतलब नहीं कह सकता कि ये सवाल कैसे आ गया या क्यों आ गया इसका, क्योंकि आपको एनसीईआरटी में जिक्र एक ब्लॉक में नीचे की तरफ देखने को मिलता है, तो it's it makes sense कि ये शाहजहां बेगम जो है उनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम जो है वो क्यों पूछ लिया गया। तो सही जो ऑप्शन हो जाएगा ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 26 का सी ऑप्शन। चलें अगला देख लेते हैं। Which of the following are not correctly matched in respect of Buddha's life. अब आपको ये बताना है कि इनमें से कौन से जो ऑप्शंस हैं वो भगवान बुद्ध की लाइफ के रिस्पेक्ट में करेक्टली मैच नहीं किए गए हैं। कुछ एक इवेंट दिए गए हैं भगवान बुद्ध की लाइफ से और एक जगह का नाम बताया कि ये यहाँ पे घटित, ये घटना यहाँ पे घटित हुई है या फिर यहाँ घटी थी। अब आपको ये बताना है कि कौन सा जो है इसमें ऑप्शन सही मैच नहीं किया गया। देख लेते हैं। He was born in Lumbini, पहला। वेयर ही अटेंड एनलाइटनमेंट, उस जगह का नाम है Sursen. Where he gave his first sermon, उसका नाम है सारनाथ। और वेयर ही अटेंड निब्बाना या निर्वाणा, उसका नाम है कुशीनगर। देख लेते हैं। सबसे पहला where he was born, Lumbini में, लुम्बिनी में पैदा हुए थे, ये बात सच है। अपने को ये बताना है not correctly match, तो ये अपने ऑप्शन आंसर का सही ऑप्शन नहीं है। वेयर ही अटेंड एनलाइटनमेंट, उनको केवल ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, इसका जवाब बोध गया है, सूरसेन नहीं है। Sursen is not the right answer, Bodh Gaya is the right answer. तो ये सही जवाब, ये स्टेटमेंट जो है भगवान बुद्ध की लाइफ का के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सही नहीं है। उनको सूरसेन में जो है मोक्ष की प्राप्ति नहीं हुई थी, आपका केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई थी, ये यहां पर हुई थी। अब आपका बोध गया में। अगला आता है where he gave his first sermon, Sarnath, ये बात सच है। आपका बनारस या काशी के पास में जगह पड़ती है, वहां पे आपका एनलाइटनमेंट हासिल होने के बाद में अपना पहला प्रवचन दिया था। और अगला वेयर ही अटेंड निब्बाना, निब्बाना तो खैर पाली भाषा का शब्द है, इसको हम लोग अगर हिंदी में बोलेंगे तो वो होता है निर्वाण, कि इनको निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई थी, तो वो कुशीनगर में हुई थी, ये बात भी सच है। तो उनको एनलाइटनमेंट कहाँ मिला था, सूरसेन में नहीं मिला था, उनका एनलाइटनमेंट मिला था बोध गया में। तो ये सही ऑप्शन नहीं है। और अपने को क्योंकि एक क्वेश्चन में यही पूछा गया कि कौन सा सही ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन करेक्टली मैच नहीं है, तो 27 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Question number 27 का जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर हो जाएगा बी। चले अगला देख लेते हैं 28, आइडेंटिफाई द गिवन फिगर। अब आपको एक फिगर दिया हुआ है और आपको इसको आइडेंटिफाई करना है। मैं एक तरफ आ जाता हूं, ये आपको एक फिगर दिया हुआ है, ये एक मूर्ति बनी हुई है और अपने को ये बताना है कि ये किसका फिगर है या ये मूर्ति कहाँ की है। जो भी आपके ऑप्शंस वगैरह दिए हुए हैं उसके बेसिस पे हम लोग जवाब देंगे, मगर पहले आप लोग ये मूर्ति देख लें एक बार अच्छे से, ये फिगर आप अच्छे से देखें, फिर हम लोग आगे बात करते हैं। देख लीजिए इसे।
इस तरीके से वो हाथ खोल के खड़े हैं, एक हाथ उनका इस तरीके से है जिस जैसे कि वो आशीर्वाद दे रहे हैं, एक हाथ उनका इस तरीके से ध्यान मुद्रा में है। ध्यान मुद्रा का मतलब होता है जब आप अंगूठे को इस उंगली से मिला लेते हैं, इस तरीके से अगर आप रख के चलते हैं इसे ध्यान मुद्रा बोला जाता है। तो एक हाथ जो है ध्यान मुद्रा में है और एक हाथ जो है वो इस तरीके से खोल रखा है ध्यान मुद्रा के साथ, जैसे वो आशीर्वाद दे रहे हैं। पीछे उनके एक हेलो बनाया हुआ है जो दिखा रहा है कि वो एक पवित्र आत्मा है या दिव्य आत्मा है। सर के ऊपर एक खास तरीके का स्ट्रक्चर है, माथे पे एक बिंदी लगी हुई है और जो कपड़े पहने हुए हैं वो इंडियन स्टाइल में नहीं पहने हुए, ग्रीक स्टाइल में पहने हुए हैं। ग्रीक जनरली इस तरीके के कपड़े पहना करते थे उस टाइम पीरियड में जब ये मूर्ति को स्कल्पचर किया, किया गया था, इसको बनाया गया था और एक प्लेटफॉर्म पे खड़े हुए हैं। तो ये जो है आपका स्कल्पचर है। अब अपने को ये बताना है कि ये मूर्ति या जो ये ये जो आपका स्कल्पचर है या पिक्चर जिस कल्चर की दी हुई है वो किसका है। पहला, a sculpture of Buddha from Mathura, an image of Tirthankara, तीसरा अ बोधिसत्ता फ्रॉम गांधारा और चौथा है part of sculpture at Mahabalipuram. सबसे पहले तो वो ऑप्शन काटते हैं जो बिल्कुल सही नहीं हो सकता। महाबलीपुरम में जो पहाड़ों पे काट इस तरीके के स्कल्पचर्स नहीं बनाए गए कि एक आध आपको मूर्ति देखने को मिले। महाबलीपुरम पे पूरी की पूरी जो पहाड़ है उसको काट कर उसके ऊपर महाभारत की गाथा को लिखा गया है, तो ये ऑप्शन तो गलत है। अब एन इमेज ऑफ तीर्थांकरा, जो तीर्थांकर है उनकी इमेज है, ये भी गलत है, तीर्थांकरों की इमेज इस तरीके की नहीं होती। अब a sculpture of Buddha from Mathura, Mathura से आपको मिली हुई भगवान बुद्ध की एक प्रतिमा है। ये जवाब इसलिए सच नहीं है कि भगवान बुद्ध की मथुरा से जितनी मूर्तियां मिली हैं वो हिंदुस्तानी स्टाइल में देखने के लिए मिली हैं आपको। उन्होंने हिंदुस्तानी जो उस वक्त के कपड़े पहना करते थे उस तरीके के कपड़े वगैरह पहने हुए हैं। यहाँ पर जो कपड़े आप देखोगे तो वे हिंदुस्तानी तरीके के कपड़े नहीं है। हिंदुस्तान में किसी कालखंड में इस तरीके के कपड़े नहीं पहने गए, ये ग्रीक वगैरह पहना करते थे जो नॉर्थ वेस्ट वगैरह के इलाकों में राज किया करते थे और जो आपका ग्रीस वगैरह से आए हुए थे। उन्होंने जब अपनी second century before common era के आसपास में अपनी किंगडम्स वगैरह बनाई थी तब वो इस तरह के कपड़े पहना करते थे। तो मथुरा का में मिला हुआ भगवान बुद्ध का स्कल्पचर इसलिए नहीं हो सकता, वहां मिली हुई मूर्तियां खास तरीके से बनाई गई हैं और वो हिंदुस्तानी तरीके के कपड़े पहनती थी। उसमें आपके दो गारमेंट होते थे, एक से आप शरीर को ऊपर से ढकते हैं और एक से आप नीचे को ढकते हैं। तो इस तरीके की मूर्तियां आपको वहां से मिली हैं। तो ये भगवान बुद्ध का स्कल्पचर नहीं है। एक ही ऑप्शन बचता है अब बोधिसत्ता फ्रॉम गांधार, गांधार से मिली हुई बोधिसत्ता की एक मूर्ति है। और याद रखिएगा इस तरीके की जितनी मूर्तियां आपको मिलेंगी जिसमें कपड़े इस तरीके से पहने गए हैं, एक पूरा पर्टिकुलर कपड़ा है जो ऊपर से लेकर नीचे तक है और उसमें आपको इस तरीके की सल देखने को मिलती है। अंग्रेजी में इन सलों को बोलते हैं ड्रेपरी। इस तरीके की ड्रेपरी के साथ में अगर एक सिंगल गारमेंट पहना गया है तो वो सारी की सारी मूर्तियां किसी की भी हो, वो नॉर्थ वेस्ट के इलाके से मिली हुई मूर्तियां हैं और वो इंडियन स्टाइल से नहीं बनाई गई, उनको ग्रीको रोमन तरीके से बनाया गया है या फिर ग्रीक तरीके से बनाया गया, मगर वो इंडियन स्टाइल में बनाई गई मूर्तियां नहीं है। इस बात को ध्यान रखना है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा अब Bodhisatta from Gandhara is the right answer. ये बस इतना आप याद रखें, इस तरीके से कपड़े अगर आपको देखने को मिल रहे हैं नॉर्थ वेस्ट की, वो या तो अफगानिस्तान या नॉर्थ वेस्ट के इलाकों में आ, मिली हुई मूर्ति होगी और वहां पे इंडियन इन्फ्लुएंस के स्कल्पचर इतने ज्यादा नहीं मिलते आपको, जो स्कल्पचर्स वहां मिलते हैं उन पे ग्रीक या फिर ग्रीको रोमन या सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस ज्यादा देखने को मिलता है। तो 28 का सही जवाब क्या हो गया? 28 का सही जवाब हो गया सी, अब बोधिसत्ता फ्रॉम गांधारा। इतना इसीलिए एक्सप्लेन किया गया है कि इस तरीके का कोई भी सवाल अगर आ जाए तो आपको अच्छे से बन जाएगा। एंड I hope so जिन्होंने पढ़ा था उनके लिए भी ये इंफॉर्मेशन नॉलेजेबल रहेगी और जिन्होंने बिल्कुल अभी देखा नहीं है उनके लिए भी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग उनको समझ में आ गई होगी। चले अगला देखते हैं। Where did Buddha attain enlightenment? अभी आपको बताया था कि भगवान बुद्ध को एनलाइटनमेंट बोध गया में मिला था, तो यहाँ इसमें ज्यादा कुछ समझाने को नहीं है। D is the right answer. 29 का सही जवाब क्या हो गया? 29 का सही जवाब हो गया डी। बोध गया में इनको एनलाइटनमेंट मिला था। एक ट्री के नीचे ये बैठ गए जिसको बोधि ट्री बोला जाता है। कई दिनों तक इन्होंने ध्यान किया और अल्टीमेटली उस ध्यान में इनको केवल ज्ञान की प्राप्ति होती है। और उसके बाद में जब ये आंखें खोलते हैं उसके बाद से सिद्धार्थ गौतमा ना कहलाकर गौतम बुद्ध कहलाते हैं या गौतम बुद्धा कहलाते हैं। चले आगे बढ़ते हैं। What was the name of the Gana to which Buddhas belong? यहां से कुछ क्वेश्चंस मैंने रिपीट किए हैं, जानबूझ के सात आठ सवालों को रिपीट किया है ताकि एक बार आप लोगों को इन सवालों का फिर रिवीजन हो जाए। जो बच्चे खास तौर पे नए तौर पे जुड़े हैं उनके लिए ये सवाल इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक बार रिपीट कर रहा हूं इनको ताकि आपकी फिर प्रैक्टिस हो जाए, दिमाग में बैठे, इनके आने की संभावना ज्यादा है। वेयर वाज, और जल्दी जल्दी इसमें हम लोग चलते चलेंगे क्योंकि एक्सप्लेन मैं आपको ये पहले कर चुका हूं, मगर सिर्फ आप लोगों की मेमोरी में रहे एक बार फिर से छोटा सा इसको आप रिवाइज रिविजन सॉर्ट ऑफ हो जाए, इसलिए सात आठ सवाल मैंने यहाँ पर रिपीट किए हैं। चले, What was the name of the Gana to which Buddha belong? जवाब क्या हो जाएगा? शाक्य क्लैन से ये बिलोंग करते थे, तो B is the right answer. अगला, what is the meaning of the three baskets? Three, Tripitaka, तीन पिटक जो है उनको आप थ्री बास्केट्स बोलते हैं, लिटरल मतलब आपका थ्री बास्केट्स होता है। अगला, the Sangha was an association of whom? संघ किसका एसोसिएशन था? डिटेल में समझाया है, भिक्षुस का एसोसिएशन था, बाद में भिक्षुणियों को शामिल शामिल किया गया था। अगला, According to which Buddhist text, Ashoka distributed portions of Buddha's relics to every important town and ordered the construction of stupas over them? ये भी समझा चुका हूं। इसका सही जवाब क्या है? अशोक वंदना। चले, जितना जल्दी आप लोग रिकॉल कर पा रहे हैं उतना एक इंडिकेशन है कि आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही है। जो लोग अभी भी रिकॉल नहीं कर पा रहे, थोड़ी देर पहले इन सवालों को किया था हमने, उनके लिए फिर एक वेकअप कॉल है कि आप लोगों ने एक बार जल्दी से इसका रिविजन करना है, चैप्टर को एक बार ढंग से पढ़ना है, इसके लेक्चर्स देखना है। What was the symbol of empty, uh, what does the symbol of empty seat symbolize? ये भी बताया है। इसका मतलब होता है मेडिटेशन करते हुए भगवान Buddha. D is the right answer. अगला, Which of the following is the most important idea in Jainism? ये भी बताया था कि हर एक जो आपका पूरे वर्ल्ड में जितनी भी चीजें हैं वो सारी की सारी एनिमेटेड हैं, इसलिए आपको हिंसा करनी है और वो सारी चीजें हैं, तो B is the right answer. अगला, who provided money for the preservation of Sanchi Stupa? जवाब है Begums of Bhopal. Next, what was the balcony like structure in stupa called? Question number 37, फिर बताया हुआ सवाल है, रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका जवाब क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन है इसका, हर्मिका। चले अगला देखते हैं।
Which of the following statement is incorrect regarding the lively discussions and debates in the Buddhist text? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, इसका भी जवाब मैंने आपको दिया था कि राजा एक दूसरे को कन्विंस करने की कोशिश नहीं करते थे, ये फिलोसफर्स के बीच में, ऋषियों के बीच में या फिर अलग अलग आपके जो रिलीजियस सेक्ट है उनको मानने वालों के बीच में होने वाली डिबेट्स थी। तो क्वेश्चन नंबर 38 का जो सही जवाब हो जाएगा कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, that is C statement सही नहीं है आपकी डिबेट्स एंड डिस्कशन के बारे में। अब ये लोग आप सारे सवाल अगर रिकॉल कर पाए हों अच्छे से तो इसका मतलब आपकी प्रिपरेशन अभी तक ठीक चल रही है। अगर आप रिपीटेड सवालों को भी अगर रिकॉल नहीं कर पा रहे जो इसी सेशन में हम लोगों ने किए थे, तो इसका मतलब है थोड़ा सा भी आपको और एफर्ट्स मारने की जरूरत है। जो लोग कर पा रहे हैं वेल एंड गुड है, जो लोग नहीं कर पा रहे हैं भाई थोड़ा सा और मेहनत करिए आप लोग। चले आगे बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब यहां से रिपीटेड क्वेश्चंस नहीं है, यहां से फिर अपने नॉर्मल क्वेश्चन शुरू हो गए। Question number 39, consider the following statements. पहला, Jainism was started by Rishabh Dev. दूसरा, Lord Mahavir was twenty fourth Tirthankar of Jainism. तीसरा, teachings of Jainism are given in Agamas. चौथा, Jainism started Sanghas to spread its message. चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब अपने को पूछा यह है which of the following statement is are correct. अपने को यह बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है या कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। अब अगर किसी को ये चारों स्टेटमेंट्स के बारे में सही नॉलेज नहीं है तो इस तरीके के क्वेश्चंस वगैरह को करने का जिसमें एक साथ बहुत सारे स्टेटमेंट आ जाते हैं, सबसे अच्छा तरीका होता है आप मेथड ऑफ एलिमिनेशन लगाएं। एलिमिनेशन के तरीके से अगर जाएंगे तो क्वेश्चन में आप कुछ जो है करने की परिस्थिति में पहुंच जाएंगे, भले ही आपको चारों स्टेटमेंट्स के बारे में अच्छे से इंफॉर्मेशन नहीं हो। एक आध स्टेटमेंट अगर आपको पता है तो उसकी मदद से भी अगर आपकी किस्मत हुई तो सॉल्व हो जाएगा। देखते हैं कैसे। आपसे बोला गया चार स्टेटमेंट आप कंसीडर करो, चारों स्टेटमेंट दिए गए और उसके बाद अपने को यह बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। अपन उल्टा करते हैं, अपन वो स्टेटमेंट पकड़ लेते हैं जो कंफर्म अपने को पता है कि गलत है। तो Jainism started Sanghas to spread its message, ये बात गलत है। संघ वगैरह की शुरुआत जो है जैनिज्म ने नहीं की थी, संघ की शुरुआत जो है वो बुद्धिज्म ने की थी। बुद्धिज्म ने अपने मैसेज को स्प्रेड करने के लिए संघ वगैरह की स्थापना की थी, तो ये स्टेटमेंट गलत है। चौथा स्टेटमेंट अब जहां जहां आपको दिख रहा है वो आप काट दीजिए, तो ए ऑप्शन गलत हो जाएगा, सी ऑप्शन गलत हो जाएगा, डी ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब अगर आपको पहले के तीन ऑप्शंस के बारे में रत्ती भर अंदाजा भी नहीं है तो भी आपका बिना आ, उनको पता किए भी इसका जवाब आप दे सकते हैं कि भाई one two three are the correct statement या B is the correct statement. मगर इसके लिए अपने को कम से कम एक फैक्ट पता होना चाहिए जो गलत हो, या फिर एक फैक्ट पता होना चाहिए जो सही हो, उससे अपना एक काम बन जाएगा। तो कंफर्म स्टेटमेंट जो गलत है वो ये है कि भाई जो जैन जैनिज्म जो है उन, उसमें संघों की स्थापना नहीं हुई थी, संघ की शुरुआत की गई थी बुद्धिज्म वगैरह में। तो इस हिसाब से आपका चौथा स्टेटमेंट गलत हो गया और जितने जितने आपके ऑप्शंस में चौथा स्टेटमेंट आ रहा है वो आप काट सकते हैं। तो यहां पर फिर आपका ए, सी और डी तीनों ऑप्शन कट जाएंगे, बी बचेगा। दो मिनट के लिए मान लेते हैं कि अगर आपके पास में ऐसे कोई स्टेटमेंट है जिसमें लेट से इसमें अगर चौथा स्टेटमेंट नहीं आ रहा होता तो फिर ये कट जाता और ये कट जाता, उस परिस्थिति में आप बी भी सही हो सकता है और सी भी सही हो सकता है। ऐसी परिस्थिति में फिर आप चांस ले सकते हो क्योंकि सही और गलत होने की प्रोबेबिलिटी बराबर हो जाती है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट।
अगर आप ये, आपको बिल्कुल अंदाजा नहीं है और आप तुक्का मार रहे हो, उस केस में सही होने की संभावना एक अपॉन चार है और गलत होने की संभावना तीन अपॉन चार है। मतलब 25% चांसेस हैं कि आप सही हो सकते हो, 75% चांसेस हैं कि गलत हो सकते हो। ऐसी परिस्थिति में एकदम अंधेरे में तीर चलाने का कोई सेंस नहीं बनता, इसको आप छोड़ दें। अगर इस परिस्थिति में है कि आपको कुछ अंदाजा नहीं और तुक्का मारना पड़ रहा है तो छोड़ दीजिए, वो ज्यादा बेटर है, नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। मगर अगर आप इस तरह से, अगर आप एक ऑप्शन या दो ऑप्शन एलिमिनेट कर देते हैं तो उसके बाद में आपके पास में दो ऑप्शन रह जाते हैं। जैसे दो मिनट के लिए मान लिया कि इसमें अगर चार नहीं दिया होता और अपने को पता है कि चार गलत है, तो ये और ये तो गलत हो गए, मगर ये और ये इसमें से कौन सा सही है अब अपने को नहीं पता। यहां पर अब आप रिस्क ले सकते हो क्योंकि सही होने की संभावना भी वन अपॉइंट टू है और गलत होने की संभावना भी वन अपॉइंट टू है, तो सही गलत होने के चांसेस अब बराबर हो गए, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है। आप जिसके साथ में भी जाएं उसके बेसिस पे आपके साथ क्या होगा या क्या नहीं होगा, उसकी किस्मत खराब रही तो गलत हो जाएगा, मगर किस्मत अगर साथ देगी तो सही होने के चांसेस पचास परसेंट आपके पास में है। ऐसी परिस्थिति में अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दें तब दो में से रिस्क लिया जा सकता है, इसको बोला जाता है मेथड ऑफ एलिमिनेशन। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो बेटर है आप छोड़कर आगे बढ़ जाएं। तो जैसा कि हमने देखा कि चौथा ऑप्शन गलत है तो आपका ए, सी और डी तीनों कट जाएंगे, B is going to be the right answer. तो सही जवाब क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 39 का? क्वेश्चन नंबर 39 का सही जवाब हो जाएगा बी। चलें आगे बढ़ते हैं। Fortieth, how many avatars of Vishnu were identified by the Vaishnavas? Vaishnav जो पाथ फॉलो करते हैं, वैष्णविज्म को जो फॉलो करते हैं, वैष्णविज्म का मतलब जिसमें भगवान विष्णु की पूजा होती है, इसमें वैष्णवास जो हैं वैष्णविज्म को फॉलो करने वाले, इन्होंने भगवान बुद्ध के कितने अवतारों को माना है या ये मान के चलते हैं कि इतने भगवान विष्णु के अवतार हुए हैं या होंगे। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? भगवान विष्णु के दस अवतार माने गए, नौ हो चुके हैं और एक होगा। ये वैष्णविज्म को फॉलो करने वालों का बिलीफ है। भगवान बुद्ध को नवा अवतार माना गया है और दसवां आएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का सही जवाब क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर फोर्टी का सही जवाब हो गया सी। अगला देखते हैं। During the mid first millennium BC, the religious philosophy of Zarathustra prevailed in. अब मिड फर्स्ट मिलेनियम बीसी क्या होता है वो मैं आपको बता चुका हूं पहले ही कि मिड फर्स्ट मिलेनियम बीसी का मतलब होता है 500 बिफोर क्राइस्ट या फिर 500 बिफोर कॉमन एरा। अब ये पूछा गया है कि एक फिलोसफर हुए थे जिनका नाम था ज़ाराथुस्त्रा, ये इनकी फिलॉसफी या इनकी जो रिलीजियस फिलॉसफी थी या इनके द्वारा पैदा किया गया या चालू किया गया जो रिलीजन था 500 बिफोर कॉमन एरा में आपको कहां पे देखने के लिए मिलता है। इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं ग्रीस, चाइना, इंडिया, ईरान। तो इंडिया तो हो ही नहीं सकता क्योंकि अपन ने इनका नाम नहीं सुना। कॉमन सेंस से चलें अगर आपको बिल्कुल अंदाजा नहीं है, इंडिया नहीं हो सकता, जितना अपन ने पढ़ा है ज़ाराथुस्त्रा का नाम कहीं पर नहीं आता। इसके बाद बचता है चाइना। चाइनीज के नाम इस तरीके के होते ही नहीं है, वो अनशन नाम रखते हैं कुछ। अगर आप इस लॉजिक से चलोगे तो आप चाइना भी काट सकते हो। फिर आपके पास बचता है ग्रीस और ईरान, 50-50% चांसेस हैं, सही गलत होने की प्रोबेबिलिटी 50-50% हो गई, अब आप तुक्का मार सकते हो अगर बिल्कुल अंदाजा नहीं है, थोड़ा बहुत कॉमन सेंस के बेसिस पे खेलो तो।
बाकी इसका सही जवाब जो है वो है ईरान। इसका जिक्र आया था जब हम लोगों ने बात की थी कि 500 बिफोर कॉमन एरा इसलिए खास सदी हो जाती है क्योंकि दुनिया में जो अलग अलग नॉन सिविलाइजेशंस थी उस वक्त, उसमें इसी वक्त में या इसी सौ सालों के कालखंड में आपको कई सारे फिलोसफर देखने के लिए मिले थे जिन्होंने अपनी अपनी सोसाइटीज में रेडिकल बदलाव किए थे, काफी ज्यादा रेडिकल चेंजेस वो लेकर आए थे। तो क्वेश्चन नंबर 41 का सही जवाब जो है कि ज़ाराथुस्त्रा की जो फिलोसफी है या उनकी जो रिलीजियस आइडियोलॉजी है वो कहां पर प्रिवेल करी थी, वो प्रिवेल करती थी ईरान में। और इनका जो ज़ाराथुस्त्रा का जो आपकी रिलीजियस फिलोसफी थी इसको ज़ोरास्ट्रिज्म कहा जाता था, जिसको मानने वाले हिंदुस्तान में जो आज बचे हुए हैं उनको हम लोग पारसी कहते हैं। चलें, इसका सही जवाब हो गया डी ईरान। अगला देखते हैं, Vardhaman came to be known known as Buddha, Kalhana, Kalidasa, Mahavira. जो वर्धमान थे इनको किस नाम से जाना गया? तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, इनको महावीर के नाम से जाना गया था। इसमें ज्यादा कुछ बताने के लिए है नहीं, आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर 42 का सही जवाब क्या हो गया? क्वेश्चन नंबर 42 का सही जवाब हो गया डी, महावीर के नाम से इनको जाना गया था। अगला देख लेते हैं 43, A form of Hinduism within which Vishnu was worshipped as the principal deity is known as, कि हिंदू धर्म का वो पर्टिकुलर एस्पेक्ट या फिर वो हिस्सा जिसमें भगवान विष्णु को जो है प्रमुख देवता के तौर पर या प्रिंसिपल डेटी के तौर पर पूजा जाता है, या तो भगवान विष्णु को या उनके किसी अवतार को, इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जवाब अभी हम थोड़ी देर पहले डिस्कस कर ही रहे थे, वैष्णविज्म के नाम से जाना जाता है। वैष्णविज्म में क्या होता है, भगवान विष्णु को प्रमुख देवता या उनके किसी अवतार को प्रमुख देवता के तौर पर पूजा जाता है। इसी को अगर हम लोग इस तरह से पूछें कि शैविज्म में क्या होता है, भगवान शिव की आराधना वगैरह की जाती है। वैष्णविज्म और शैविज्म दो पर्टिकुलर आपकी ब्रांचेस हैं हिंदू धर्म की जो काफी पुरानी है, आदिकाल से चली आ रही है। तो 43 का सही जवाब क्या हो गया? 43 का सही जवाब हो गया बी, वैष्णविज्म। अगला देखते हैं, According to Jainism the last Tirthankar was, आखिरी जो तीर्थंकर थे उनका नाम क्या है जैनिज्म के अकॉर्डिंग? तो 24वें तीर्थंकर जो हुए हैं वो है महावीर। महा भगवान महावीर जो हैं वो 24वें तीर्थंकर जैन धर्म के माने गए हैं या जैनियों में 24वें तीर्थंकर माने गए। चलें, तो फोर्टी फोर्थ का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला देखते हैं, Dash consist of hymns in praise of a variety of deities, especially Agni, Indra and Som. ये पर्टिकुलर डैश यानी कि कोई किताब का जिक्र है, कंटेन्स हाइम्स यानी कि उसमें मंत्र है, in praise of variety of deities यानी कि कई सारे देवताओं की या फिर कई कई देवताओं की वैरायटीज हैं, उनकी प्रेज में, उनकी आपने प्रशंसा में कई सारे हाइम्स वगैरह गाए हैं इस पर्टिकुलर किताब में। खास तौर पे अग्नि देवता के लिए, इंद्र देवता के लिए और सोम देवता के लिए आपने हाइम्स वगैरह इसमें काफी मात्रा में डाले हैं। अब वो जो डैश है या फिर वो जो किताब या जो ग्रंथ है उसका नाम अपने को बताना है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है और इसमें अग्नि, इंद्र, सोम, वायु इनको प्राइम देवता माना गया था और इनके बारे में इनकी पूजा अर्चना करते हुए काफी सारे हाइम्स लिखे गए। तो सही जवाब क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 45 का? क्वेश्चन नंबर 45 का सही जवाब हो जाएगा ऋग्वेद में आपको ये सारी चीजें देखने के लिए मिलती हैं। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46।
Mahavira and Buddha question the authority of dash. भगवान बुद्ध ने और महावीर ने जब अपनी जो भी प्रीचिंग्स वगैरह दी थी तो उसमें उन्होंने किसकी अथॉरिटी को चैलेंज किया था या फिर किसकी अथॉरिटी को क्वेश्चन किया था। ऑप्शन में दिया हुआ है जातक, गणास, वेदास, यजनास। तो अपने को पता है कि वेदों की अथॉरिटी को जो है चैलेंज किया था, रिजेक्ट कर दिया या एक्सेप्ट कर दिया उसमें मैं नहीं जा रहा कि किसने एक्सेप्ट किया किसने रिजेक्ट किया, ऑल टुगेदर मानने से मना कर दिया, कुछ मॉडिफिकेशंस के साथ में माना नहीं माना, वो सब बात की बात है कि इन्होंने मगर सवाल उठाया था। क्वेश्चन उठाने की बात की जाए तो वेदों की अथॉरिटी के ऊपर महावीर और बुद्ध दोनों ने जो है सवाल उठाए थे। तो 46 का जो सही जवाब हो जाएगा, 46 का जो करेक्ट ऑप्शन है that will be option number C. अगला देख लेते हैं 47th। Given below are two statements, one labeled as assertion and the other labeled as reason. Uh, अपने को दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, एक को आपने बोला है असर्शन यानी और उसको इंडिकेट किया है ए से, और एक को बोला है रीजन, उसको आपने इंडिकेट किया है आर से। अब इन दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़ना है और उसके बाद बताना है कि इनमें से कौन सा सही है या कौन सा सही नहीं है। देख लेते हैं। पहला, the mid first millennium. Mid first millennium का मतलब क्या? 500 before common era. 500 before common era की बात हो रही है। जिन लोगों को अभी भी नहीं पता उनके लिए फिर बता रहा हूं, हालांकि मैंने इसको लेक्चर की शुरुआत में एक्सप्लेन किया था। मिड फर्स्ट मिलेनियम का मतलब 500 कॉमन एरा, 500 बिफोर कॉमन एरा होता है। The mid first millennium five hundred before common era saw the emergence of new religions in India. ये एक स्टेटमेंट है कि 500 बिफोर कॉमन एरा के आसपास आपको हिंदुस्तान में नए धर्मों का उदय होता हुआ दिखता है, ठीक है। इसका रीजन बताया गया है कि people began speculating on the significance of sacrificial tradition and authority of Vedas. ये जो नए रिलीजन्स का इमरजेंस हुआ इसकी वजह ये थी कि लोगों ने जो बहुत ज्यादा आपका दान और बलि के जो ट्रेडिशंस वगैरह थे उसके उसको सिग्निफिकेंस को लेकर सवाल उठाना शुरू कर दिए थे और वेदों की अथॉरिटी को लेकर भी सवाल उठाना शुरू कर दिए थे। तो यहां से आपका वाद विवाद जो है वो काफी ज्यादा बढ़े और उसके नतीजे में अपने को जो है ये नए रिलीजन्स वगैरह देखने को मिले। तो ये दोनों बात सच है, पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। और पहला क्यों हुआ था उसको दूसरा वाला स्टेटमेंट पढ़कर अपन उसका अंडरस्टैंडिंग लगा सकते हैं कि पहले के होने की वजह सेकंड वाले में अच्छे से एक्सप्लेन की गई है। तो ऑप्शन अपने को बताए गए हैं both A and R correct and R is the correct explanation of A, यानी कि दोनों स्टेटमेंट सही है और जो दूसरा स्टेटमेंट है वो पहले का सही एक्सप्लेनेशन है। दूसरा कि दोनों स्टेटमेंट सही है मगर दूसरा स्टेटमेंट पहले वाले का सही एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा। तीसरा, पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। और चौथा, पहला स्टेटमेंट गलत है और जो दूसरा स्टेटमेंट है वो आ, पहला स्टेटमेंट सही है मगर जो दूसरा स्टेटमेंट है वो गलत है। तो इसमें से अपना जो सही ऑप्शन होगा वो क्या होगा कि option A will be the right answer, यानी कि दोनों स्टेटमेंट्स आपके सही हैं और दूसरा स्टेटमेंट पहले वाले को एक्सप्लेन करता है। तो यहां से अपने को ये बात समझ में आती है कि both statements are correct and R is the correct explanation of A. तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 47 का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देख लेते हैं 48।
इसमें आपको चार, एक मैच द फॉलोइंग इसमें करना है कि आपको चार ऑप्शंस एक तरफ दिए हैं, चार ऑप्शंस एक तरफ दिए हैं, सही वालों को अपने को मैच करना है। पहला है मेत्ता, उस तरफ में, दूसरा है करुणा, तीसरा है अनात्ता और चौथा है दुखा। और यहाँ पे उनके मतलब लिखे हुए हैं, सोललेस, दूसरा है फेलो फीलिंग, दूसरा है आपका, तीसरा है आपका सौरो और चौथा है कंपैशन। चलें जी, अब अपने को इसमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है और कौन सा ऑप्शन गलत है। ठीक है, देख लेते हैं। मेत्ता का मतलब होता है फेलो फीलिंग, यानी कि वन का ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अब आप पूछोगे कैसे, तो इसका जवाब है कि हम लोगों ने जब डिस्कशन किया था तब मैंने एक एक का मतलब बताया था। ये सारे बेसिकली पाली और प्राकृत के शब्द हैं जिनका कुछ सर्टेन मतलब निकल कर आता है। तो मेत्ता का जो है मतलब होता है फेलो फीलिंग, तो वन का हो जाएगा बी। अब वन का बी कौन कौन से में है वो आप देख लो। तो अगर आपको बाकी नहीं भी पता है तो भी आपको कुछ हद तक जो है इसका जवाब देने में मदद मिलेगी। वन का बी आपको इसमें देखने को मिल रहा है और बाकी किसी में देखने को नहीं मिल रहा, तो बाकी अगर नहीं भी पता है तो भी इसका आप जवाब दे सकते हो कि इसका आंसर जो है सही है, क्योंकि अपने को कंफर्म पता होना चाहिए कि किसी एक का क्या मतलब है। मेत्ता का मतलब फेलो फीलिंग होता है। चलें जी, और इसके अलावा देख लेते हैं आ, आपका दुख का मतलब, दुखा का मतलब क्या होता है, सौरो। तो फोर्थ का सी देख लीजिए, फोर्थ का जो है सी। अब ऐसा ऑप्शन तलाश लीजिए जिसमें वन का बी आ रहा हो और फोर्थ का सी आ रहा हो। तो ऐसा ऑप्शन तलाशने चलेंगे, फोर्थ का सी आपको इसमें देखने को मिल रहा है और इसमें देखने को मिल रहा है, मगर ऐसा सिर्फ एक ही ऑप्शन है जिसमें वन का बी और फोर्थ का सी आ रहा हो। अब अगर आपको दो के मतलब नहीं भी पता है तो भी आप उसके बिना इसको सॉल्व कर गए और ये सही हो जाएगा। आ, मगर फिर भी आगे देख लेते हैं। करुणा का मतलब हो जाता है आपका कंपैशन और अनाता का मतलब हो जाता है सोललेस। तो ये करुणा आपका कंपैशन हो जाएगा, अनाता आपका सोललेस हो जाएगा। मगर अगर आपको इशारों का मतलब नहीं भी पता है तो भी इसके बिना इस सवाल को सॉल्व किया जा सकता था, थोड़ा सा आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाना पड़ेगा। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा ए, वन का बी, यानी कि मेत्ता, जो कि एक पाली या प्राकृत भाषा का शब्द है, इसका मतलब क्या है? फेलो फीलिंग, अपने साथ वाले लोगों के लिए आपको अच्छा सोचना है। दूसरा आपका सेकेंड है करुणा, करुणा का मतलब होता है आपका कंपैशन। तीसरा आपका अनाता आ जाता है, अनाता का मतलब हो जाता है सोललेस। और चौथा है दुखा, दुखा का मतलब हो जाता है सॉरोस। तो 48 का सही जवाब क्या हो जाएगा? 48 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं 49। After Buddhism reached East Asia, pilgrims travel to India in search of Buddhist text from. Buddhism या बौद्ध धर्म जब ईस्ट एशिया में पहुंच गया, पूर्वी एशिया की तरफ पहुंच गया और वहां पे अच्छे से फैल गया, लोगों ने, लोगों में इसका खूब प्रचार प्रसार हुआ और लोगों ने इसका पालन करना शुरू कर दिया, तब वहां से जो तीर्थ यात्री थे वो हिंदुस्तान ट्रैवल कर कर आए थे और वो बुद्धिस्ट टेक्स्ट की तलाश में आए थे। सवाल ये पूछा गया है कि वो कहां से बौद्ध धर्मों के ग्रंथों की तलाश में हिंदुस्तान आए थे। जवाब क्या हो जाएगा इसका? इसका जवाब हो जाएगा चाइना। हमको कालांतर में दो पर्टिकुलर फेमस चाइनीज ट्रैवलर्स के बारे में जिक्र मिलता है जो बौद्ध धर्म के टेक्स्टों को देखने के लिए।
लेने के लिए और उनके बौद्ध धर्म के बारे में और समझने के लिए उन जगहों पे जहां भगवान बुद्ध ने सारी अपनी लीलाएं करी थी उन जगहों को देखने के लिए वो आए थे। पहले आपके फाजियान थे और दूसरे आपके ह्यूनजैंग थे। लगभग 200 साल का टाइम डिफरेंस है दोनों के बीच में, मगर ये हिंदुस्तान ट्रैवल करने आए थे। तो चाइना से अपने देश में ट्रैवलर्स वगैरह आए हैं ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट वगैरह की तलाश में। तो 49 का सही जवाब हो जाएगा option number B. Last question, in cities of Takshila and Peshawar Indo Greek rulers had established the kingdoms in. अब इसका भी मैंने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया था जब हम लोग बोधिसत्ता की वो तस्वीर और उन्होंने जो कपड़े पहने हुए थे उसको लेके बात कर रहे थे, और मथुरा में जो भगवान बुद्ध की मूर्तियां मिली और आपका नॉर्थ वेस्ट में जो मिली है उसमें क्या फर्क है उसके बारे उसके बारे में हम लोग बातचीत कर रहे थे, तब इसका जिक्र आया था कि तक्षशिला और पेशावर के जो शहर हैं यहां पर इंडो ग्रीक रूलर्स वगैरह जो हैं इन्होंने अपने किंगडम्स वगैरह कब स्टैब्लिश किए थे। जवाब क्या हो जाएगा, second century before common era में इन लोगों ने अपने किंगडम्स वगैरह स्टैब्लिश किए थे। इनके नाम एक चीज और जाती है कि हिंदुस्तान में वो पहले सिक्के जिसके ऊपर रूलर का चेहरा और उसका चिन्ह लगा हुआ था वो इंडो ग्रीक रूलर्स ने चालू किए थे। ध्यान से सुनिएगा, मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदुस्तान में पहले सिक्के इंडो ग्रीक रूलर्स ने चलाए, वो काफी पहले से चलते हुए आ रहे थे और उनको पंच मार्क कॉइन्स बोला जाता था। वो पहले सिक्के जिसके ऊपर रूलर का चेहरा और उसका साइन देखने को मिलता है वो इंडो ग्रीक रूलर्स ने चलाए थे। इन्हीं के उसमें आगे बढ़ते हुए आपके जो कुषाण थे उन्होंने फिर सोने के सिक्के चला दिए, उस पर भी चेहरा और सिंबल वगैरह देखने को मिलता था। बट इंडो ग्रीक रूलर पहले आपके रूलर्स थे जिन्होंने आपके सिक्कों के ऊपर अपना खुद का चेहरा और अपने सिंबल्स वगैरह के साथ में सिक्कों को चलन में लाए थे। तो इंडो ग्रीक रूलर्स ने तक्षशिला, पेशावर और आपका ये पूरा इलाका बैक्ट्रिया कहलाता था उस जमाने में, तो बैक्ट्रिया के इस पोर्शन में second century before common era में अपना साम्राज्य स्थापित किया था, किंगडम्स बनाई थी। 50 का सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा A. So with this we come to the end of the session. तो आज के सेशन में हम लोगों ने history class 12th की पहली किताब, उसका आखिरी चैप्टर या उसकी जो आखिरी थीम थी उसके ऊपर हम लोगों ने mcqs वगैरह देखे हैं, किस तरीके के mcqs वगैरह बन सकते हैं, कैसे सॉल्व करना है, कितनी वैरायटीज़ आ सकती हैं, उन सारी चीज़ों को हम लोगों ने देखकर ख़त्म किया। नेक्स्ट जो अपना सेशन रहेगा mcq वगैरह का, उसमें हम लोग इसके बाद में जो आपका थीम नंबर 6 है जिसको हम लोगों ने डिटेल में पढ़कर ख़त्म किया है, भक्ति एंड सूफी ट्रेडिशंस, उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। एंड उससे रिलेटेड जितने भी आपके mcqs वगैरह की वैरायटीज़ बन सकती हैं, कितने सवाल आ सकते हैं, हमारी जो थ्योरी पड़ी हुई है उन सब के ऊपर जो क्वेश्चंस वगैरह बन सकते हैं, सब हम लोग देखेंगे। तो by that moment of time I would be taking leave of you all. ध्यान रखें, पॉजिटिव रहें, पढ़ते रहें और रिवीजन अपना कंटिन्यू रखें। थैंक यू एंड जय हिंद।